आप देख रहे हैं दखल न्यूज सरजीरी में आंकिस्वा मर्तक और वशी चुरी वाला पर देजद्रों कक्केश तर्ज रैली में लगाय थे देश्विरोधी नारे शत्रुगन सिन्हा ने की अप्ट्वेट लिखा पीएम मोधी को सैल्यूट करता हो सिन्हा ने पीएम मोधी की तारीफ के बांदे हैं पुर आइम एंड आइव विल की थीम परमना विश्व कैंसर दिवस कैंसर को लेकर लोगों को किया गया जागरू नेता प्रतिपक्ष गोपाल भारगव का कबलनात परतंज पताया आइफा को सरकार की वादा खिलाफी का जश्ट प्रदेश की जनता है हाराकान नाचने वाले सरकारी महमार और चिनवाडा मौडल की खुली पोल शाष के स्कूल प्रभू भरो से इस स्कूल से गाया व्षिक्षत छात्रों से सोचाने के लिए धुरवाया जाता है पानी नमश्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखली उस खबर विस्तार से देश के टुकड़े करने के बयान देने वाले जवाहर लाल नहरु विश्व ध्याले के छातर शर्जिल इमाम के समर्थन में नारे लगाने वाली कारकरता उर्वशी चुड़ी वाला पर विरोधी नारे लगाए गए थे रैली में शर्जिल तेरे सपने को हम मंजल तक पहुचाएंगे नारा लगाने वालों में और वर्शी चुड़ी वाला सबसे आगे थी उनका वीडियो वारल हो रहा है बाचपा के पूर वसांसात की रीट सोमया ने दो फरवारी को इस बार में नारे लगाने वाली उर्वशी चुड़ी वाला के खिलाफ आजाद मैदान पुलिस स्थाना में देश्द्रों की धारा में फाइयर दर्श की गई माराश के ग्रेमंत्रिया निल देश मुख ने बताया और वशी ने कुछ लोगों के साथ मिलकर देश विरोधी नारे ल आपको बता दे कि मामला क्या है दरसल मुंबई में हर साल LGBT समुदाय समलेंगिकों के अधिकारों को लेकर क्विर आजजादी मार्च निकालता है हमसफर ट्रस्ट की ओर से ये मार्च मुंबई के अगस्त करांती मैदान में निकाला जाता है लेकिन इस बार पुलिस ने आजजाद मैदान में मार्च निकालने को कहा पुलिस ने C.A. और N.R.C. जैसे मुद्दो पन नारे बाजी नहीं करने की हिदायत देकर मार्च निकालने की अनुमती दे दी लेकिन मार्च में जम कर शरजील के समर्थन में नारे लगने लगे आजज़ील ने नारे बाजी की निंदा भी की कुएर आज़ादी के आज़ीकों ने नारे बाजी से खुद को अलग कर लिया समलेंगिक संगठनों की ओर से बयानजारी कर भड़काव और कटरबंथी नारों की कड़ी निंदा की गई थी बता दे कि सरजील इमाम ने दिल्ली के शाहिन बाग में सीए और एनार्सी के विरोध में जारी धरना प्रदेशन में असम को भारत से अलग करने की बात कही थी इसके बाद दिल्ली पुलिस ने उसे बिहार से गिरफतार किया था वहीं सरजील इमाम के समर्थन में नारे लगाने वाली उसकी समर्थन और वशी चूरी वाला समेथ 50 लोगों पर केज दर्ज किया गया है प्रदान मंत्री नरेद मोदी के धुर विरोधी और हाल ही में कॉंग्रेस का दामन थामने वाले शत्रुगन सिन्हा जो अपने तीखे बयानों के चलते हमीशा सुर्खियों में रहते हैं मगर इस बार शत्रुगन सिन्हा कुछ अलगी अंदाज में नदर आए है उन्होंने पीए मोदी की तारीफ के पुलवांदे हैं शत्रुगन सिन्हा ने पीए मोदी की ना सिर्फ तारीफ की है बलकि उनके काम के लिए उन्हें सैल्यूट भी किया है दरसल पीएम मोदी द्वारा कोरोना वायरस की वज़ा से चीन में फसे भारतिय नागरिकों को निकालने के लिए उठाए गए तक्तरित कदम की शत्रुगन सिन्हा ने तारीफ की है उन्होंने कहा कि जल्द कदम उठाना हमेशा अच्छा रहता है बता दें कि अब तक चीन में फसे 600 से ज़्यादा भारतिय नागरिकों को विशेश विमान से वापस लाया जा चुका है भाजपा छोड़ कॉंग्रेस का दामन ठामने वाले शत्रुगन सिन्हा अपने बेवाक बयानों की वज़ा से पहचाने जाते हैं उन्होंने हालिया घटना करम के बाद पियम मोदी की तारीफ करते हुए ट्विट किया जिसमें लिखा राजनीती को एक तरफ रख कर यह काम राष्ट्र हित्मे किया गया है मैं कृत्यक्जिता के साथ आपको और आपके लोगों को सैल्यूट करता हूँ जिन्होंने एमर्जनसी के हालात में तदकाल कदम उठाते हुए भारतियों को बाहर निकाला है जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ जल्द और जल्द ज्यादा बहतर होता है इसके पूर्ल सिन्हा ने एक अने ट्विट में प्रधान मंतरी नरिन मोदी के साथ ही ग्रे मंतरी अमिशा, पीमो और एर इंडिया के साथ क्रू की सभी काम के लिए तारीव की थी विश्वर कैंसर दिवस हर साल की तरहां इस साल भी चार फरिवरी को आईजित किया गया ताकि दुनिया भर में कैंसर को लेकर लोगों को जागरू किया जा सके इस साल की थीम रही I am and I will वर्ल्ड कैंसर डे पर दुनिया भर में इस जानलीवा बिमारी को लेकर तरहां तरहां के प्रोग्राम आईजित किये गए कैंसर जैसी बिमारी के बाद उचित इलाज और साबधानी से आपकी जान पढ़ सकती है कैंसर इक ऐसी बिमारी है जिससे लड़ा जाए तो उसे हराया जा सकता है ऐसी कई वॉल्लीवूद की हस्तिया है जिन्होंने कैंसर से जंग लड़ी है और जीती भी है इनमें वॉल्लीवूड एक्टर्स सुनाली बेंडरे, मैनीशा खोईराला और लीशा रे के नाम सामने आते हैं तो वहीं क्रिकेडल स्टार लिवराव सिंग में भी कैंसर को हराया है कैंसर की बिमारी को लेकर एक सबसे बुड़ी समख्या यह है कि इस बिमारी के लक्षन आखरी स्टेश में पता चलते हैं जिसकी वज़ा से कई बार मरीज की जान चली जाती है अगर वक्ट पर कैंसर की बिमारी का पता चल जाए तो इसका इलाग संभव है कैंसर की जंग को जीतने के लिए हर साल चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस का आईजन किया जाता है ताकि लोग इस बिमारी को लेकर जागरो को रह सके विश्वस्वास तो संगठन के मुताबिक हर साल होने वाली छे मौतों में से एक मौत की वज़ा कैंसर की बिमारी होती है साल 2018 में कैंसर की बिमारी की वज़ा से दुनिया भर में 96 लग्स ज्यादा मौते हुई है करज में डूबी कमलनास सरकार का आयोजन आयफा आवाड कमलनात की कारे प्रनाली पर कई सवाल खड़े कर रहा है सोशल मीडिया पर इस आयोजन को लेकर कमलनात पर तंज कसे जा रहे हैं वहीं आईफा अवार्ड के ग्लैमर और कर्ज में डूबे मध्यप्रदेश पर सियासत उबाल पर आ गई है नेता प्रतिपक्ष गोपाल भारगव ने तो यहां तक कह दिया कि कमलनास सरकार के निकम्मेपन नाकारापन और वादा खिलाफी का जश्ट है आईफा अवार्ड प्रदेश की जनता है हालाकान और नाचने गाने वाले बनेंगे सरकारी महमान नेता प्रतिपक्ष गोपाल भारगव ने कहा कि मध्रदेश की धर्ती पर दलितो आदिवासियों पर अत्याचार हो रही है किसान कर्जमाफी के इंतजार में आत्म हत्या कर रहा है रोजगार युवा हताश और अफसात का शिकार हो रहा है कन्याएं अपनी ग्रहस्ती वसाने के लिए उपहार राशी का इंतजार कर रही है संबल योजना के हितगराही, कफन सहता, मृत्यू सहता की आशा में रोज भैंक से खाली हाथ लोट रहे है खाली खजाने का हवाला देकर कमलनास सरकार गरीबों की योजना को बंद कर रही है वहीं दूसरी और आइफा आवार्ड के नाम पर सरकार अपनी वावाई में लगी हुई है उन्होंने कहा कि ये आइफा आवार्ड प्रदेश की जंता के पैसों से हो रहा है कमलनास सरकार के नाकारापन, वादा खिलाफी और दलित और आदिवासियों पर बढ़ते अत्याचारों का जश्न है आईफा वाट उन्होंने कहा कि गरीबों की चिंता करने की बजाए कमलनास सरकार फिल्मी सितारों की आवभगत में लगी हुई है प्रदेश की जनता हलाकान और नाचने वाले सरकारी महमान बनेंगे उन्होंने कहा कि सरकार में बैठे लोगों को आईफा वाट जैसे नाज गाने का शौक है तो बड़े शेहरों में जाकर अपने पैसों से अपने शौक पूरे करे जनता की गाड़ी कमाई ऐसे आयोजनों पर खर्च करना जनता का अपमान है जिससे प्रदेश की जनता बरदाश्थ नहीं करेगी अब प्रदेश में नया आईटम दिखाएं जा रही है वो आईटम का नाम है आईफा एवाड है बोपाल उन्दो शेरों में जैसा बताये गया है यह वाड़ ताई जनता होगा लगवक साट सतर करूप्या इस अवाड़ पर खर्च होना है प्रदेश की जैसी आर्थे किस्तितिये सुम सरकार स्वीकार करती है इस बात को ना उसके पास किसानों की रिण माफी के लिए पै इसा है रोज किसान आत्म हत्या कर रहे हैं और तो और कन्यालाल में जो स्वीक्रत राश्य के आन हजार रुपया वह क्यान हजार रुपया भी हजारों करन्याओं के खाते में आज तक श्यमईन हो गए नहीं पहुंची है अने को ऐसी है कपन दफन का पैसा भी पाशिया रुपया नहीं डी रहे होगी यह होती है चाललाग रुपया दूर्ग असे उसको नहीं दिखैनां की लिए भवान दोर्न को सबिए क कारिक्र पनर भना के कि यह फिजूल खर्ची है और तत्काल प्रवाद से इसको बंद होना चाहिए यह आइफा वाइफा एवार्ड जो है यह बंबई दिल्ली के लोगों करने मद्द प्रदेश पैसे भी एक प्रकार से मैं मान के चलता हूं कि फिल्हाल आर्थिक संकट से जूज रहा है और मान की चलता हूं कि प्रदेश के गरीबों के ऊपर किसानों के उपर मदूरों और बेजकर विकारों के उपर लाचारों यह और तो और गरीब करन्याओं के जिनके खाते में पैसे नहीं गिर रहा है उनकी वर एक बढ़ बड़ा वज्जर घात होगा और कारीक्र पर्थिक खाली छोड़ा गया लेकिन फिजियून खर्ची के लिए सरकार के पास पैसा कहां से आ रहा है पता चला है कि सरकार आइफावाट पर करीब 58 करोड रुपे की राशी खर्च करने जा रही है यह राशी और भी ज्याना हो सकती है इसकी तैयारियों के लिए सरकारी मशीनरी को ल दिलों की निराश्रित निधी के 750 करोड भी अन्यत्र खर्च कर दिये अतिती शिक्षक पिछले 53 दिनों से धरने पर बैठे हैं उन्हें नौकरी से निकाला जा रहा है और दूसरी तरफ सरकार का यह तर्क है कि आइफा से रोजगार बढ़ेगा यह हास्यास्पद है मुख्यमंत्री कमलनाच जी आइफा अवर्ड प्रदेश में करवा कर पता नहीं आप प्रदेश को कौन सी उचाईयों पर ले जा रहे हैं मगर शायद प्रदेश के लिए बेहतर यह हो क्यों उचाईयों से नीचे उतर कर आप जमीनी हकीकत को देखें चिनवाणा मौडल की तरज पर मद्रदेश का विकास करने की बात कहकर आप सत्ता में तो आ गए मगर सरकार आपके मौडल चिनवाणा के ही हाल खराब है कमलनाथ के मौडल चिनवाणा में कल का भविष गणने वाले स्कूली चात्रों के शाष्किय स्कूल में पढ़ाने के लिए शिक्षक ही नहीं है और ना ही बच्चों के लिए कोई सुभिधा है सुनिये कमलनाथ जी अब इससे ज्यादा शर्मनाथ बात क्या होगी कि स्कूल की छात्राओं से सौचाले के लिए पानी ढुलवाया जा रहा है तस्वीरे कभी जूट नहीं बोलते हैं शाश्किय स्कूलों की ये तस्वीरे मुख्यमंतरी कमलनाथ के चिनवारा विकास की पोल खोल रही है मुख्यमंतरी कमलनाथ जी आईए आपको दिखाते हैं चिनवारा मॉडर की कुछ तस्वीरे ये आपके विकास की कहानी कहती है ये तस्वीरें आपके चिंदवाडा के परासिया के दर्बई गाव में शाश्किय स्कूल की हैं ये आपके आईफा की चकाच्यों से बिलकुल उलट हैं हालाद बेहत गंभीर हैं मुख्यमंत्री जी आप चिंदवाडा जिने को शिक्षा के छेतरे में उचा बताते हैं लेकिन तस्वीरें तो कुछ और ही बया कर रही हैं यहां के शाश्किय स्कूल में शिक्षक यदाकदा ही मिलते हैं पढ़ाई के नाम पर बच्चों के साथ अमानविय व्यवहार किया जाता है पढ़ने आए बच्चों से सोचाले के लिए पानी ढूलवाया जा रहा है अब आप सुनिये कि स्कूल में पढ़ने वाली तीसरी कक्षा की छात्रा कह क्या रही है पानी क्यों ला रहे थे पिटा? मेडम ही बोलती है कौन सी मेडम? नागवन्शी कितने दूर से पानी लाते हो आप लो? पासी में थोड़ा दुआ है आप लोग पढ़ाई करने आते हो कि पानी धुने आते हो यहाँ पर? पढ़ाई करने है तो फिर पानी क्यों बुलवाती है मेडम? संदास में डावने के लिए तो सुना आपने तीसरी कक्षा में पढ़ने वाली राजनन्दनी कह रही है नागवन्शी मेडम रोजाना संदास के लिए पानी धुलवाती है अब देखिए शिक्षकों के हाल इनमें भी बच्चों को पढ़ाने में ज्यादा रुची दिखाई नहीं देती शिक्षक आए देनी स्कूल से गायब रहते हैं और पूझने पर पता चलता है कि वे शादी समारों में गए हैं अब प्रदेश में इसकूलों की शिक्षा का क्या इसतर है यह तस्वीरे देख कर साफ हो जाता है बच्चों की पढ़ाई से ज्यादा शिक्षकों का शादी में ज्याना ज्यादा जरूरी है यह पानी आप लिग ओसले लाते हो बटा अब जब इस बारे में अधिकारियों से बात की गई तो अधिकारी ने यह कह कर पल्ला जाड़ लिया कि उन्हें इस बारे में ज्यादा ज्यानकारी ही नहीं है अब अधिकारी को समस्या भी बता दी तो उनका जब आप सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे उन्होंने बड़ी ही मासूमियत से जवाब दे दिया कि स्वच्चता के तहट यह कारे किया जा रहा होगा अब सवाल यह है कि बच्चे पढ़ने आते हैं या स्वच्चता के नाम पर स्वचाले के लिए पानी ढोने और जाज कराने की बात भी कही मुख्यमंत्री कमलनाज जी और शिक्षा मंत्री प्रभूराम चौधरी जी जरा फिल्मी सितारों की जगमगाती दुनिया से बाहरा कर अपने राज्य में बच्चों का भविश्य के साथ हो रहे खिलवाल को भी रोकिये नहीं तो जैसे इनका भविश्य अंधिकार में है वैसे ही कहीं आपकी सरकार का भविश्य भी अंधिकार की ओर ना चल पड़े अगर आपके द्वारा यह बताया जा रहा है और मेरे संग्यान में भी नहीं जाया गया है और अगर ऐसे हमारे जो प्रानपाटक है या जो प्रचार गण है या जो संबंदी संस्ता प्रभारी है इनसे जैनकारी ली जावेगी कि वहां पर बच्चों से पानी क्यों डिलव ही मिले स्वक्सता विहान हमारा चल रहा है और वह इसलिए अगर सवाचाले बगर अगर हम साप कर रहे हैं तो वह सिक्षक की उपस्तिती में होना चाहिए ऐसा नहीं कि बच्चों के सुपरत करके हम चले जाएं कई अगर सिक्षक वहां पर खड़े हुए और उसामने देख बच्चों को प्रातना से लगाकर साम की प्रातना कराकर उनको छोड़ने के बाद विद्ध्याले चोड़ना और इस बीच में अगर वो नहीं रहते हैं तो यह उनकी घोर लापरवाई है इसमें उसे दंडिद भी किया जा सकता है इसमें जो भी उच्छ अधिकारी को मारद मौसम का मिजाज रोज बदल रहा है एक तरफ लोग ठंड का कहड धेल रहे हैं तो दूसरी तरफ रह रहकर हो रही बारिश मुसीबितें बढ़ा रही हैं अब एक बार फिर मौसम करवट ले सकता है महराष्ट मध्यपरदेश और 36 घड़ में भारी बारिश के आसार बने आने वाले 24 घंटों में महराष्ट के नांदेड अकूला चंदरपूर के अलावा पश्चिम बंगार और ओडिशा में भी बारिश के आसार बने हुए हैं फरवरी की शुरुवात हो चुकी है लेकिन अब भी पहाणों में हो रही बर्तबारी के कारण मैदानी राज्यों मे शीत लहर का दौर चल रहा है वहीं कुछ राज्यों में अगले 24 घंटे में बारिश का दौर चल सकता है मौसम के हालाद की बात करें तो आगले 24 घंटे में महराष्ट के अलावा मध्वरी शपिसवर और दक्षण भारत के कई शेहरों में भारी गरच के साथ बारिश होने क के आफार हैं महाराश्ट के विधर्व छेतर में बारिश जारी रहेगी यह बारिश नादेड अकोला चंद्रपुर जैसे शेहरों पर देखी जा सकती है मौसम की भविश्वाड़ी करने वाली नीजी एजिंसी स्काइमेट के अनिसार महाराश्ट के अलावा जारखंड और प स्काइक्लोनिक प्रेशर बना हुआ है इस कारण भाराश्ट के अलावा पूर्वी मदप्रदेश चतिसगर और उडिशा के कुछ हिस्सों में 24 खंटे में गरच वक के साथ तेज बारिश हो सकती है पात फरवरी तक मदप्रदेश और चतिसगर के कई इलाकों में तूफानी बारिश हो सकती है और इसके बाद इसमें थोड़ी कमी आएगी वहीं जमु कश्मीर लग्दाक और हिमाचल प्रदेश में बारिश के आसार हैं अरुनाचल प्रदेश और पूर्व असंद के भी कुछे शेहरों में हल्की बारिश चारी रह सकती है हालाकि पंजाब और उतर हिस्सों में दिन भर बादल चाय रहे और ठंड मैसूस होती रही पारा समाने से तीन दिवरी नीचे गिरा रहा कवर्दा बेमितारास सहेत कई इलाकों में बारिश हो रही है राज्य के अधिकांच हिस्सों में बादल चाने वा बारिश के साथ ओला वरष्टी को लेकर मौस ज्यानिकों के मुताविक 36 गड़ से आगे मध्य प्रदेश के ऊपर 1.5 क्लमीटर पर एक चक्रवाती घेरा बना हुआ है इसके असाथ से 36 गड़ के उत्तरी इलाकों में बल्रामपुर बस्तर में वारिश हो रही है इसके अलावा प्रदेश के मध्यभाग में अनेक जगा ह पर वारिश के संभावना है दामोदर वंशी जूना गुजराती समाच के अखिल भारतिये टेक्चंजी महराज रजिस्टर ट्रस्ट करच्छा के त्रिवर्षे का चुनाव गुरुधाम करच्छा में संपन हुए समाच के इस प्रिवर्षी चुनाव में तीन पैनल शामिल हुए थे यह चुनाव ग्यारा पदों के लिए किया गया था जिसमें तीन सालों से लगातार जीते आ रहे महाकाल पैनल ने एक बार फिर जीत हासिल की है दामुदर वन्शी चुना गुजराती अपने समाच के लोगों को जोड़े रखने के लिए लगातार प्रयासरत रहता है जुना गुजराती समाज में हर तीन सालों में एक बार चुनाव होते हैं जिसमें समाज के ही अलग-अलग पैनल हिस्सा लेते हैं और समाज के लोग वोज करते हैं समाज का यह चुनाव पूरे नियम काईदे से होता है जिसमें निर्वाचान अभिकारी पूरी चुनाव क्रिक्रिया को संपन कराता है इस बार चुनाव में जुना गुजराती समाज के तीन पैनल शामिद हुए थे जिसमें महाकाल पैनल ने लगातार तीसरी बार एतिहासिक जीत दर्ज कराई गुरुधाम कर्चा में संपन चुनाव में महाकाल पैनल ने अध्यक्ष सही सभी ग्यारा पदों पर जीत हासिल की चुनाव में अध्यक्ष पत के लिए महाकाल पैनल के वर्तमान अध्यक्ष मोहन लाल चौहान ने कड़े मुकाबले में भवर लाल जाधव को 86 मतों से पराजित किया चौहान को 1675 मत वा जाधव को 1589 मत प्राप्थ हुए बहीं अध्यक्ष पत के अन्य प्रत्याशी नरेंदर परमार को 45 मत बंसी लाल परमार को 304 मत मनोर्मा देवी गोयल को 41 मत प्राप्थ हुए सचिप पत के लिए मुकाबले में महाकाल पैनल के नरेंदर पडिहार ने मोहन लाल मकवाना को 368 मतों से पराजित किया पडिहार को 2003 मत वा मकवाना को 1635 मत प्राप्थ हुए थे कोशा ध्यक्ष पत के लिए महाकाल पैनल के मनीश सोलंकी ने बाल किष्ण गेहलोत को 265 मतों से पराजित किया सोलंकी को 1879 मत वा गेहलोत को 1604 मत प्राप्थ हुए थे जब की ट्रस्टी के आठ पदों के लिए महाकाल पैनल के रमेश चंद्र जाबी 1781 मत धनराज महिश्वली 1725 मत रूप किशोर सोलंकी 1723 मत गोपाल परमार 1669 मत हेमराज सोलंकी 1648 मत महिश चोहान 1633 मत शांतिलाल पवार 1597 मत वा सुभाश कोयल 1579 मत प्राप्थ कर विजय तीसरी बार मुझे अज्यक्सप्रत के लिए चुना गया जो समाज का बहुत बड़ा पहसान है और समाज ने महरा पर विश्वास किया है और समाज का विश्वास जिता है पेशा भी दिया धन भी दिया और विश्वास भी दिया इसके लिए कर्चा ट्रस के चुनाव के लगतार तीसरी बार बने निर्वाचन अधिकारी सोहन नाल परमार ने मदगर्णा के पश्चाद विजई उमीदवारों की घोशना की परिणामों की घोशना होते ही महाकाल पैनल के समर्थकों ने विजेता प्रतियाशियों को फूल माला पहना कर बधाई दी और जम कर आतिश बाजी कर जीब का जेश्ट मनाया शांती पूर्वत मतदान के लिए परियाप्त पुलिस बल्की भी विवस्ता की गई थी बहुत शांती पूर्वत सभी केंडिडेट्स थे और उनके वोटर्स थे बहुत चांती पूर्वत तारीत के काबिल है आज की प्रणाली जो है निस्पता पूर्वत रही है रात को जरूर दिक्कत हुई थी पर पुलीस प्रसासन और सासन का सहयोग से मतदान बहुत ही सांती पूर्वत धन से संपन हुआ है और निर्वरात पूर्वत से संपन हुआ है समय ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहे हैद अखल्ण ने और संघीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने पार्णे था चंबल के पिढ़नों से नकसलवादियों के गड़ था जोपड़ी से महलों तक, ठेलों से मेलों तक, पकडंडियों से सडकों तक, गाउं से शेहरों तक, व्यापार से उद्योगों तक, राज़्टीती से कूटनीती तक, दखन न्यूज, आपके हट तक ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, रीवा में एक बार फिर दहेज प्रथा का मामला सामनी आया है, चुरहटा थाना छेतर के रहट गाउ में अनिता नट नामक 26 वर्ष ये महिला की फासी लगने के करण मौत हो गई है, महिला के परिजनों का रोप है कि उनकी बेटी को मार कर फासी के फंदे पर लटकाया गया है, चुरहटा थाना छेतर के रहट गाउ में अनिता नट नामक महिला की फासी लगने के करण मौत हो गई है, घटना की जानकारी मिलने पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शफ को पीम के लिए संजे गांदी अस्पताल भेज दिया है, व रतिका ने फोन पर अपनी मा को अपने साथ हो रही प्रतार्णा का पूरा दुखडा सुनाया था, पुलिस ने मौके पर पहुंच कर मामले की जान शुरू कर दी है, अब ब्रता किशोग का पंच नाम के एक महिला थी, जिसके मौक लगवा पच्छी शट्वी साल थी और लगवा फांस वर्त पहले उसकी चादी हुई थी, ऐसी जानकाड़ी मिली है कि 6-7 दिन पहले उसमें फांसी लगा दरके हात्त्मत्य करने का प्रयास किया सा, बसे इला आए दिन हो रही सड़क दुरगतनाओं को देखते हुए, पुलिस की एक टीम श्राश के उचतर माधमिक विध्याले पर पहुँए। पुलिस अधिक्षक अभिजीत रेंजन के निर्देश पर यातायात प्रभारी अजेप्रताब सिंग्सूबिदार आशीश तिवारी वा ट्रफिक पुलिस की टीम जिले के पर सोना खुटार मार्ग पर इस्थित शाषकी उचतर माधमिक विध्याले पहुची। गाड़ी चलाएं बाइक या स्कूटी चलाते वाज उस पर दो से ज्यादा लोग ना बैठें। चालक तथा सवारी दोनों हेलमेट अवश्य पहने बाइक कभी भी तेज ना चलाएं। मोबाइल फोन बर गाड़ी एक साथ कभी भी ना चलाएं। के लावा सलक सुरक्षा सुसंबंदित अन्य नियमों जैसे कारादी चलाते समय कार में बैठे हुए हर व्यक्ति को सीड बेल्ट लगानी चाहिए नशे का सेवन कभी भी गाड़ी चलाते वक्त ना करें। में नियमों का पालन करें और फिर अपने परिवार और आसपास के लोगों को सलक सुरक्षा नियमों के पालन के लिए प्रेवित करें। के आदेश से अभियान चलाया जा रहा है जिसके तार तम्मे में आज खुटार में इस्थित शार्ष किये जो स्कूल है वहां हमने बच्चों को रोड अवेरनेस और रोड सेफ्टी के बारे में बताया है उनको बताया है कि जब भी रोड पे जाएं सदर्ग रहें सजग र हत्या के मामले में इस गुथी को पुलिस ने सुल्जा लिया है हत्यारा मृतक महिला का सवतेला बेटा है जिसने अपने साथी के साथ मिलकर महिला की हत्या की थी सिंग्रॉली विंध्या नगर थाना अंतरगत सेमरिया गाउं में हुई अंधी हत्या का पुलिस ने खुलासा कर दिया है सुतेले बेटे ने अपने साथी के साथ मिलकर अपनी सुतेली मा की हत्या की थी बिंदेनगर ठाना छेतर के सिमरिया गाउं में अधेर महिला के मिले अर्दनगन शव के मामले में हत्या की गुथी पुलिस ने सुलजा दी है हत्या में शामिल सौतेले बेटे राम जी जाइसवाल और उसके बेटे आरोपी संजे साहू को गरफतार कर लिया गया है इस कतल का खुलासा करते हुए पुलिस अधिक शक अभीजीत रंजन ने बताया कि मृतिका शकुंतला जाइसवाल के सौतेले बेटे राम जी जाइसवाल और उसका नजदी की दोस्त संजे साहू ने हत्या की थी दोनों की विरुद धारा 302, 201 का मामला दर्ज करगर अफतार कर लिया गया है एसपी रंजन ने बताया कि एसपी प्रदीप शेंडेवा, सीएसपी अनिल सोनकर के सतत देख रेक में कारवाई की गई ये बात सामने आई कि अर्से से चल रहे गरहेलू कले और संपती के बटवारे के विवाद को लेकर अरुपी सौतेला बेटा राम जी जाइसवाल अपनी सौतेली मा शकुंतला जाइसवाल से आए दिन विवाद करता रहता था इसी बीच बात इतनी ज्यादा बढ़ गई कि राम जी अपने नजदी की दोस्त संजे साहू को जमीन और रुपे देने का लालज देते हुए उसको अपने साथ मिला लिया और योजनावत तरीके से रात में अंजान व्यक्ति बनकर साकुंतला को घर के बाहर बुलाया और बहाना बना कर खेत की ओड़ ले गया जहां पर धारधार और जार बका से हमला कर दिया हमले में साकुंतला के सिर में गंभी चोटी आई और मौत हो गई इस दोरान पुलिस और पबलिक को गुमरहा करने के प्रयास में कपड़े दाएं बाएं फेक दिये और हत्यारे वहां से फरार हो गए दोरान हमें यह पता चला कि हैं इसा मन में अथिक हिस्सा चाहता था कि उसके मधन में लालच थी ऐसको ठीक से प्यार मैं नहीं करता था बच्पन में और साती साथ भूमी में नहीं जो प्यत्रिकु संपत्ती थी उसमें भी अधिक हिससा चाथा उसके मन में लालच थी और इस मार्ग में वह बाधा ठेल पर करवाई कि और जांच के लिए रिफाइन वास सरसो तेल के सैंपल लिए गये गये गई बिलावत खोरी को रोगने के लिए सरकार ने शुद के खिलाव युद की शुरुवात की जिसके तहद गौलिया पर्शाषन इस अभियान के तहद पहली पर्शाषन ने दस ITM के सामने बने गुदाम में दो टैंकरों से संभावित मिलावती तेल लाया गया था जिसकी सूशना पर अभिकारियों ने यह करवाई की इस गरान अभिकारियों ने वहाँ पर कार कर रहे मजदूरों के बारे में भी जान कर लिए भारते कोईला खादान मजदूर संग सारवजनिक छेत्रों में उद्योगों को बचाने के लिए संगर्शरत है इसको लेका कोईला खादानों में गेट मीटिंग की जा रही है इसी संबन में BMS ने कलेक्टरेट में धरना प्रदर्शन की चितावनी दिए वहीं दूसरी तरफ कोईल ट्रांसपोर्ट ने भी कोईला वेपारी के साथ बैठकी ट्रक भरवाने के लिए 500 रुपे टंड से वसूली के अवैद काम के लिए मुखमंत्री कमलनाथ को ग्या पंच सौपने की बात कही जिला थिन्वारा के परासिया में कोईला वेपारी और ट्रांसपोर्ट यूनिन की बैठक हुई जिसमें ट्रक यूनिन में कोईला वेपारी को अवैद रुपे देने सिंकार कर दिया लंबे समय से ट्रुक में कोईला भरवाने के लिए कोईला वेपारी को 500 रुपे टन के हिसाब से देना पड़ता था इसी बात को लेकर आज दोनों के दीज में बैठक हुई और ट्रस्मीने में इसकी शिकायत मुखमंसरी कमलना को जापंदे करने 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 ने लिया वेपारी ठेकदारों दोरा जो 500 रुपे पत्री टन से वेपारियों को माल के लिए बोला जाता है उस बिसे में आज हमने बैठक करें जिससे विपारी अगर 500 रुपे तरण त्रहकेदार को नहीं देता है उसकी गाड़ी में खराब माल भर दिया जाता है जिससे उस विपारी को आर्थिक पुरा दंदा चोपड हो चुका है और परासिया में पूरे ट्रांस्पोर्टर की इस्तिति पलाएं यह हो गई जाओंगा ना मैं लेता हूं ना मैंने पहले लिया ना भी बाद मिलूँगा सिवनी में हर साल की तरहा इस वर्ष भी बैल जोडियों की अनोखी दौर प्रतियोगिता का आयोजन किया गया इस दौर प्रतियोगिता को देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग मौझूद रहे प्रतियोगिता में जीतने वाली जोडियों को इनाम भी दिये गए सिवनी के धनोरा विकास खंड के तुआ घोगरा गाउं में कतीस सालों से बैल दोड प्रत्योगिता की जा रही है इस कायोजन एक बार और किया गया कारिक्रम में प्रथम इनाम विजेता बैल जोडी के किसान को एक फ्रीज मिला दूसरी बैल जोडी को वाशिंग मशीन तो वहीं तीसरी बैल जोडी के किसान को सोफा सैट दिया गया अन सभी बैल की जोडियों को भी स्वांतना परुसकार दिये गया गौतलव है कि यह पट प्रतियोगताएं सिवनी के विकासखन, बरगात, छपारा, घनौरा, केवलारी छेतरों में बरसों से आयजित किया जा रहा है इस्थानिये लोगों ने बताया कि यह आयोजन लगभग 30 सानों से लगातार हो रहा है जिसमें दूर-दूर से लोग इस प्रतियोगता को देखने के लिए अपने-अपने घरों से बैल जोड़े लेकर आते हैं 31 वर्स गांट चल रहा है जो बुजरुब लोगों चलाते रहे हैं उसको हम लोग चला रहे हैं और ये जो है 25 रुपे उन्टी थी तब से हमारे ग्राम तुवा घोगरा में इसका कारकरम आजित किया जा रहा है और छेत्र में हमारे इस ग्राम पंचा तुवा घोगरा की अंतरगत ये जो मैदान है सर्वस रेष्ट माना जाता है और यहां पर जो है 80-90 किलो मीटर दूर तक के बैल जोड़ी आते हैं और ये जो है छेत्री मैदान है पलाकिस्तरी कारकरम होता है काफी लंबे समय से चल रही है और इस प्रतियोगता के माध्यम से किसान भाई जो है बैलों की अच्छी सेवाएं देते हैं और उन सेवाओं के माध्यम से प्रतियोगता में भाग लेने के पश्चात उनकी कीमत जो है कई गुनी बढ़ जाती है और उसके माध्यम से किसान लोग अच्छा पसुपालन का कार कर रहा है जिससे की बैलों की सेवा हो रही है और उनमें से देखा जाता है जिले भर से यहाँ पर इस मैदान में ही नहीं जिले भर में ये प्रतियोगता का आयोजन होते रहता है कारिक्रम को देखने के लिए दूर दूर से गाहों के लोग आते हैं बताया जाता है कि इस्थानिय स्वमीतियों की द्वारा इस प्रतियोगता में नियम और कानून बनाए गए है इस कारिक्रम में लगब असी बैल की जोडियों ने भाग लिया इस दौरान इस्थानिय लोगों के साथ गर्मा निन्नागरिक उपस्थत रहे आयोजिकों ने बताया कि प्रतियोगिता में एक छोटी सी बेल गाड़ी रहती है जिसे बेलों के द्वारा एक निश्चित रास्ते से दोडाया जाता है मगर बेल जोड़ी अगर रास्ते से भटक जाती है तो उसको प्रतियोगिता से बाहर कर दिया जाता है और जो बेल जोड़ी निश्चित जगहां पर पहुँच जाती है वो इनाम की हगदार होती है यहां पर बेल जोडिया कुल असी जोडिया यहां भाग ले रही है तो अभी प्रति युक्ति चल रही है उसमें से कितनी फाइनल हुई हैं क्या है आपका यह जो टोटल खेल है कैसे चलता है यह खेल ऐसा चलता है 80 जोडियां को 40 जोडि बनाकरकर प्रथम चक्र में निकाल दिये हूँ और उसमें से 40 जोडि जीत कर आई हैं उनके बीच में final लिया जा रहा है ये point के उपर चलता है 40 जोडियां बनाकरकर उनका 20 जोडि बनाकरकर final में लगाया गया है और जो बेल जोडी कम समय में अपना मैदान पार करेगा वो फ़स्ट फेकंड थर्ड छोथे का अब हागदार बनेगे संत्य हिर्दाराम नगर में बोर्वन क्लब ने स्वास्थे परिक्षन शिवर का आयजन किया इस स्वास्थे परिक्षन शिवर में सेक्डों की तादात में शामिल हुए और अपनी स्वास्थे समस्याओं के बारे में जानकारी ली और अपना स्वास्थे परिक्षन करवाया संत्य हिर्दाराम नगर में बोर्वन क्लब द्वारा स्वास्थे परिक्षन शिवर का आयजन किया गया शिविर में गांथी जी के गाये वैशनव जन भजन को भी गाया गया शिविर में सवच्चता को लेकर लोगों को जागरुक किया गया शिविर में सैकडों की तादात में लोगों ने भाग लिया और अपना स्वास्थ परिक्षल कराया शिवर में मदू में रक्त चाप पेट की सभी विमारियों वा लिवर संबंदी विवारियों के विशिशग्यों ने लोगों को संबंदित जानकारी दी इस मौके पर बड़ी संख्या में कलब के लोग मौजूद रहे कारिक्रम में सवच्चता खुल लेकर कई बाते कहीं गई साथ ही परियावरन को सवच्च बनाए रखने के संदेश भी दिये गए करिक्सा के लेषट के लोगो को शांचे कालाव मिल्सके कासे हो परिक्षांद हो सके technika पूरी दिवाटीम है यहां की इस बुरची में फिलहाल इतना ही आप देखते रहे दखली दखला आपके हक्त में संगीत 300 लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक ठेलों से मेलों तक पकडंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से उटनीती तक दखन न आप देख रहे हैं दखल्यूज